Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पांच सबसे अच्छी कॉन्स्टिपेशन की दवा के बारे में। कॉन्स्टिपेशन की जिसको हम कब्ज भी कहते हैं, या फिर शरीर की ऐसी कंडीशन की जिसके अंदर आपका पेट जो है वो अच्छे से साफ नहीं होता, या फिर आपको जो है वो सख्त या फिर सूखा मल आता है, तो ऐसी कंडीशन को ट्रीट करने के लिए हम कौन सी दवाइयाँ यूज़ करेंगे तो उसकी डिटेल स्टडी करेंगे हम आज के लेक्चर के अंदर। तो कॉन्स्टिपेशन में कुछ ऐसे प्रॉब्लम होते हैं कि आपको और डिफ़िकल्टी होती है स्टूल पास करने में, फिर आपका जो स्टूल है वो काफ़ी हार्ड हो जाता है, ड्राई हो जाता है, कि जिसको हम कहते हैं कि स्टूल जो है आपका जो मल है वो काफ़ी सख्त हो चुका है, सूखा हो जाता है, कि जिसके कारण आपका पेट जो है वो अच्छे से साफ़ नहीं होता और उसके कारण जो है वो स्टमक पेन यानी कि पेट में दर्द होता है। और लंबे समय तक समझो कि आपको कॉन्स्टिपेशन रहती है तो उसके कारण पाइल्स का भी प्रॉब्लम हो सकता है और उसके कारण पूरा दिन जो है वो आप लेज़ी जो है वो फील करते हैं, ये एक कॉम्प्लिकेशन होता है और प्रॉब्लम होती है कॉन्स्टिपेशन के कारण। और कई बार आपको जी घबराता है और जो नोजिया की जो हम कंडीशन कहते हैं, ये सब प्रॉब्लम्स होते हैं। तो ये सभी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो दवाइयाँ यूज़ होती है उसकी आज स्टडी करते हैं। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Subscribe करें हमारा चैनल, सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में मेडिसिन कोर्स के अंदर, कि जो हमने स्पेशली आपके लिए ये कोर्स बने कि जिसके अंदर आप सीख पाओगे अलग अलग बीमारियों के बारे में, कि जैसे आज हम ये कॉन्स्टिपेशन और उसके इलाज के बारे में सीखने वाले हैं, ऐसे ही अलग अलग बीमारियों के बारे में सीखें, उनके उपचार के बारे में, कौन सी दवाई यूज़ होती है, उनके साइड इफ़ेक्ट्स, वार्निंग, और ये सब आप डिटेल में सीख पाएंगे सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज़ में एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में। तो अभी डाउनलोड करें आप PharmaRocks या फिर हमें nine zero one six three one two zero two zero पे कॉन्टैक्ट करें। हमारी सेकंड चैनल जो हमने बनाई है मनोरंजन के पर्पज़ से, उसको भी आप सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सेकंड चैनल का नाम है हॉलीवुड टू हिंदी एक्सप्लेन। तो आप समझिए कॉन्स्टिपेशन की जिसको कब्ज कहते हैं, ऐसे प्रॉब्लम की जिसके अंदर आपका और स्टूल जो है वो काफ़ी हार्ड हो जाता है और डिफ़िकल्टी होती है आपको और स्टूल को पास करने में, कि जहाँ पे आप देखो ये पर्सन के अंदर उसके इंटेस्टाइन में ये जो स्टूल है, जो मल है, वो काफ़ी ड्राई हो चुका है, मतलब कि सूखा हो चुका है, साथों साथ वो हार्ड मतलब कि सख्त हो जाता है, जिसके कारण ये इंटेस्टाइन के अंदर ये आगे जो है वो मूव नहीं कर पाता और जिसके कारण आपको मल को पास करने में, स्टूल पास करने में डिफ़िकल्टी होती है। और कई बार ऐसा फील कर देते हैं कि आपको बार बार जो है वो शौच के लिए जाना पड़े और ऐसे फीलिंग्स होते हैं कि आपको बार बार शौच जाने का जो है वो फील होता है।
फिर आपका पेट साफ नहीं होता, इसके लिए आप ऐसा फील करते कि लेजीनेस जैसा फील करते पूरा दिन, because आपका जो स्टमक है वो अच्छे से एम्प्टी नहीं होता, जो मल है वो अच्छे से शरीर से बाहर जो है वो नहीं निकल पाता, जिसके कारण ये कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। तो ये कंडीशन खासकर इसी कारण से होती है कि अगर आपके डाइट के अंदर फाइबर कंटेनिंग फूड कम है या फिर आप पानी कम पीते हैं तो ये सब प्रॉब्लम्स होती है कि पेट साफ नहीं होना, सख्त या सूखा मल आना, कब्ज़, पेट में दर्द और उसके कारण कॉन्स्टिपेशन लंबे समय तक चलता है तो वो पाइल्स भी करवा सकते हैं। Because हमें पता है कि कॉन्स्टिपेशन और हार्ड स्टूल के कारण आपके जो वहाँ पे मेम्ब्रेन्स होते हैं, स्किन होती है वो डैमेज होती है और उसके कारण पाइल्स का कॉम्प्लिकेशन हो सकता है। तो रीज़न बहुत सारे हैं कॉन्स्टिपेशन के लिए। तो कुछ दवाइयाँ भी ऐसी होती है कि उनके कारण साइड इफ़ेक्ट्स के तौर पे कॉन्स्टिपेशन होता है। अनहेल्दी डाइट है, ऐसा खाना कि जिसके अंदर फाइबर नहीं है, फाइबर कंटेनिंग फूड आप नहीं खाते, कि जो हम कहते हैं कि फाइबर्स अच्छे से होने चाहिए आपके डाइट के अंदर, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स आपको खाने चाहिए, बट वो आप नहीं लेते तो ये प्रॉब्लम हो सकता है। फिर आप पानी बहुत कम पीते हैं तो भी ये प्रॉब्लम हो सकता है कि पानी और ऑयल और जो है उसका बैलेंस अच्छे से होना चाहिए शरीर के अंदर, जिससे आपका स्टूल सॉफ्ट रहता है। पर समझे कि आप पानी कम लेंगे तो स्टूल जो है वो हार्ड बनता है, तो ये एक प्रॉब्लम है। फिर कई बार और जो स्ट्रेस होता है लाइफ के अंदर तो वो भी कॉन्स्टिपेशन के लिए रीज़न बनता है। फिर क्लाइमेट चेंज होना या फिर आप ट्रैवल करते हो उस दौरान भी ये प्रॉब्लम हो सकती है जगह चेंज होने से। एज अकॉर्डिंग टू ये कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम रहता है, क्योंकि कई बार बाउल मूवमेंट स्लो हो जाती है, हमारे जो इंटेस्टाइन है उनकी मूवमेंट स्लो होने के कारण भी और कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम होता है। और कई बार ये जो हम कहते हैं कि सेडेंटरी लाइफस्टाइल, कि ऐसी आपकी लाइफस्टाइल है कि जिसके अंदर एक्सरसाइज जो है वो बहुत ही कम है और आप पूरा दिन जो है का तो आप सोए रहते हैं या फिर आ, कोई भी एक्टिविटी नहीं करते, और एक ये सिम्टम बनता है प्रेगनेंसी के दौरान। तो कॉन्स्टिपेशन एक कंडीशन है, कोई बीमारी नहीं है, आसानी से ये ट्रीट हो जाती है अलग अलग दवाइयों से। तो पांच सबसे बेस्ट मेडिकेशन में पहला ऑप्शन है बिसाकोडिल के जो टैबलेट्स आते हैं, और दूसरा है Liquid paraffin Emulsion का एक बेस्ट ऑप्शन है, तीसरा है और docusate sodium and senna glucoside का एक कॉम्बिनेशन रहता है, चौथा है हिमालय का हर्बोलेक्स के टैबलेट्स आते हैं, और पांचवा ऑप्शन है आपके पास Triphala churna का या फिर Kayam churna. तो ये पांच में से कोई एक उपाय जो है वो आप कर सकते हैं, या फिर आप हर्बल रेमेडीज़ ट्राई कर सकते हैं, या फिर बिसाकोडिल के टैबलेट्स, Liquid paraffin. तो उसकी डिटेल जानते हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं बिसाकोडिल के टैबलेट्स के। तो यहाँ पे हम एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन देख रहे हैं, क्रेमाफिन करके, Cremaffin फ्रेश लिखा है कि जो एबर्ट हेल्थ केयर उसका मैन्युफैक्चर है। बिसाकोडिल के टैबलेट से पाँच मिलीग्राम के अंदर, और यहाँ पे देखो लिखा है कि overnight relief in six to twelve hours, मतलब कि ये दवाई खासकर पेशेंट जो है वो रात को खाते हैं सोने से पहले।
तो एक बेस्ट मेडिकेशन कही जाती है CONSTIPATION के प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए। तो उसका जो डोज रहता है वो पाँच से लेकर पंद्रह मिलीग्राम पर डे के हिसाब से लेता है। तो जब भी आपको CONSTIPATION का प्रॉब्लम है तो शुरुआत की जाती है लोअर डोज से। सबसे पहले आप पाँच एम जी से ट्राई करते हैं। अगर पाँच एम जी से आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो दस या पंद्रह एम जी पर डे जो डोज है वो लेने की ज़रूरत नहीं रहती। तो ये मेडिकेशन क्या करती है, आपके शरीर के अंदर जो इंटेस्टाइन है उनकी मूवमेंट इंक्रीज़ करवाती है, जिससे उसके अंदर जो फंसा हुआ जो स्टूल होता है, जो मल होता है, वो आसानी से आपके शरीर में से जो बाहर निकल जाता है, कि जिससे CONSTIPATION का प्रॉब्लम आपका सॉल्व होता है। और ये खासकर रात को सोते समय कि जो हम कहते हैं कि बेड टाइम पे आप लेते हैं, बेड टाइम कि सोते समय ये मेडिकेशन को ली जाती है कि एक या दो टैबलेट आप खा सकते हैं, बट जैसे मैंने आपको कहा और शुरुआत कीजिए लोअर डोज से। सेकंड है लिक्विड पैराफिन का जो इमल्सन बनाया जाता है। तो यहाँ पे आप देखो कि क्रेमाफिन करके एबर्ट का ही ये हम फॉर्मुलेशन यहाँ पे देख रहे हैं कि जो एक sugar free mix fruit flavour का सिरप आता है। तो अगर समझो कि आपको ये ना मिले तो भी सिमिलर फॉर्मुलेशंस बहुत सारे आपको मिल जाएंगे कि जिसके अंदर इंग्रेडिएंट होना चाहिए लिक्विड पैराफिन की। यहाँ पे आप देखो कि ये Abbott India health care limiteds बनाते हैं, जिसके अंदर एक लिक्विड पैराफिन है कि जो एक मिनरल ऑयल रहता है और दूसरा मिल्क ऑफ मैग्नेशिया है। तो ये बहुत सारे प्रॉब्लम की जो CONSTIPATION से भी आपको रिलीफ देता है और साथों साथ जो दूसरे जो कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, जैसे कि आपको खट्टी डकारें आती है, एसिडिटी जैसा होता है, गैस होता है, ब्लोटिंग जैसा होता है, कि जो पेट फूल जाना जैसे हम कंडीशन कहते हैं, because उसके अंदर मिल्क ऑफ मैग्नेशिया की जो एक एंटासिड के तौर पे के काम करता है और लिक्विड पैराफिन जो है वो एक की इंग्रेडिएंट है इसके अंदर की जो CONSTIPATION को ट्रीट करता है, लैक्सेटिव के तौर पे काम करता है। तो ये जो आप रात को सोते समय ले सकते हैं या फिर सुबह भी एक चम्मच जितना, मतलब कि पाँच एम एल आप पानी के साथ ले सकते हैं। और रात को सोते समय तो लेना ही है, बट ज़रूरत पड़ने पर आप पाँच एम एल जितना सुबह भी ले सकते हैं। तीसरा ऑप्शन बनता है आपके पास docusate sodium and senna glucoside या फिर जो ग्लाइकोसाइड है, सेना ड्रग जो आती है, हर्बल ड्रग है। तो दो कॉम्बिनेशन यहाँ पे बनाया गया है, एक है डॉक्यूसेट सोडियम है और, और सेकंड है सेना के जिसका ड्राई एक्सट्रैक्ट ये और टैबलेट के अंदर है। यहाँ पे हम मार्केटेड फॉर्मुलेशन देख रहे हैं क्यू सेना करके। तो ये मेडिकेशन क्या करती है, आपके स्टूल को सॉफ्ट करती है कि जो काफ़ी हार्ड बन जाता है और हार्ड स्टूल बनने के कारण जो कॉम्प्लिकेशन होता है CONSTIPATION का वो सॉल्व करती है। तो ये स्टूल सॉफ्टनर के तौर पे काम करता है डॉक्यूसेट, और जो उसके अंदर सेना है वो परगेटिव के तौर पे, लैक्सेटिव के तौर पे काम करती है। और उसका जो डोज रहता है एक या दो टैबलेट की। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो टैबलेट्स हैं ये स्ट्रिप के अंदर, तो आप एक टैबलेट या फिर दो टैबलेट खा सकते हैं और सोते समय कि आप डिनर कर लो और आपका सोने का जो टाइम है उससे पहले आप ये टैबलेट्स खा सकते हैं।
तो वीडियो के बीच में आपको बता दूं कि हमारी जो सेकंड चैनल है उसको भी आप सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चौथा जो ऑप्शन है वो है हिमालय का हर्बोलैक्स टैबलेट्स। तो ये एक नेचुरल हर्बल रेमेडी है कि जो कॉन्स्टिपेशन और उसके जो सिम्टम्स है उसको ट्रीट करता है। तो उसके अंदर जो की इंग्रेडिएंट्स की हम बात करें तो एक है त्रिवृत करके एक इंग्रेडिएंट है और दूसरा हरिता की उसके अंदर प्रेजेंट है। और उसके हम डोज की हम बात करें तो दो या तीन टैबलेट या फिर कैप्सूल, उसके दो वर्जन है। यहाँ पे आप देखो एक कैप्सूल फॉर्म में आता है कि ये दस टैबलेट का जो है वो ब्लिस्टर आता है, और अगर आप इस तरह से बॉटल में लेते हैं तो उसके अंदर सिक्सटी टैबलेट्स का या फिर हंड्रेड टैबलेट्स का, ये कई बार सिक्सटी या फिर हंड्रेड टैबलेट्स का पूरा एक कॉम्बो आता है कि जो आप ले सकते हैं कि दो या तीन टैबलेट आपको जो है वो खानी होती है, या फिर दो या तीन कैप्सूल डिनर के तीस मिनट पहले गर्म पानी के साथ। यहाँ पे देखो डायरेक्शन खास लिखी है कि दो या तीन टैबलेट या फिर कैप्सूल तीस minute before the dinner, dinner के तीस मिनट पहले विथ वार्म वाटर, मतलब कि थोड़ा सा गुनगुना या फिर गर्म पानी के साथ आपको लेनी है। खास ध्यान रखें कि आपका डिनर समझे कि आप नाइन थर्टी को आप डिनर कर रहे हैं तो आपको ये टैबलेट उसके थर्टी मिनट्स पहले मतलब कि नौ बजे जो है वो लेनी है, और साथ थोड़ा सा गर्म या फिर गुनगुने पानी के साथ। पांचवा ऑप्शन है जो हमने बताया Triphala churna का, कि ये भी एक नेचुरल हर्बल रेमेडी है कि अगर आप समझो कि बिसाकोडिल से आपका ट्रीट नहीं होता या फिर डॉक्यूसेट से ट्रीट नहीं होता, लिक्विड पैराफिन से भी आपका कॉन्स्टिपेशन ट्रीट नहीं होता, तो पांचवा एक बेस्ट ऑप्शन है आपके पास, वो है Triphala churna कि उसके तीन इंग्रेडिएंट है। त्रिफला मतलब कि थ्री फल, टोटल तीन फ्रूट उसके अंदर प्रेजेंट है। थ्री फ्रूट्स जो कहे जाते हैं, एक फ्रूट है वो है अमला के, मतलब कि जो हम आंवला कहते हैं, एम्ब्लिका ऑफिसिनालिस उसके अंदर प्रेजेंट है। दूसरा जो फ्रूट है वो है हरिताकी, कि जिसको टर्मिनेलिया चेबुला कहा जाता है। और तीसरा बीबीताकी, कि जिसको बैलेरिक मायरोबेलम का लन कहा जाता है। तो ये तीन ऐसे फ्रूट उसके अंदर प्रेजेंट है कि जिसके कारण उसको त्रिफला कहा जाता है। तीन फल उसके अंदर प्रेजेंट है। तो इसके हम डोज की हम बात करिए चूरन के, तो पाँच या दस ग्राम आप ले सकते हैं पानी या फिर मिल्क के साथ सोने से पहले। तो बहुत सारी अलग अलग कंपनीज Triphala churna बनाती है, जैसे यहाँ पे आप ये डाबर का एक फार्मूलेशन देख रहे हैं, इसी तरह से झंडू बनाती है, पतंजलि का भी आपको मिल जाएगा, बैद्यनाथ का भी आता है। बहुत सारे जितनी भी अलग अलग हर्बल कंपनीज है वो सभी ये Triphala churna को बनाती है। उसी तरह से जो हिमालय कंपनी है उसने उसके टैबलेट्स भी लॉन्च किए हैं कि यहाँ पे आप देखो कि सेम इंग्रेडिएंट्स वगैरह बट उसके टैबलेट फॉर्म में ये अवेलेबल है। तो ये आप जब ऑर्डर करते हैं कि त्रिफला करके ये प्रोडक्ट है, बाउल वेलनेस लिखा है, मतलब कि आपके इंटेस्टाइन्स या फिर जो आपके जो लार्ज या फिर स्मॉल इंटेस्टाइन है उसकी अच्छी हेल्दीनेस के लिए ज़रूरी है कि यहाँ पे आप देखो ये सिक्सटी टैबलेट्स जो है वो दी जाती है और ये प्रोडक्ट के अंदर। और उसके डोज की हम बात करें तो एक या दो टैबलेट आप सोते समय ले सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पर दिन में दो बार, मतलब कि एक सुबह और एक रात को सोते समय, इस तरह से भी आप उसका ये डोज ले सकते हैं। त्रिफला के तरह ही एक ऑप्शन बनता है Kayam churna का, कि उसके टैबलेट्स भी कंपनी ने लॉन्च किए हैं कि जो सेठ ब्रदर्स करके यहाँ पे आप देखो ये कंपनी है। तो और ये तो बहुत सालों पुराना प्रोडक्ट आपको शायद पता होगा बहुत सारे लोगों को कि एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है Kayam churna. तो अब कंपनी ने उसके टैबलेट्स भी जो है वो लॉन्च किए। तो टैबलेट के डोज की हम बात करें तो एक या दो टैबलेट आप रात को सोने समय ले सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पर दिन में भी आप उसको ले सकते हैं, मतलब कि एक टैबलेट सुबह और एक टैबलेट रात को, या फिर दो टैबलेट सुबह दो टैबलेट रात को, जिस तरह से आपकी शरीर के तासीर है उस तरह से आप ले सकते हैं। और चूरन की भी बात करें तो चूरन भी सेम तरीके से आप ले सकते हैं कि पाँच या दस ग्राम जितना चूरन आप ले सकते हैं रात को सोते समय, या फिर आप सुबह भी उसको ले सकते हैं। अब जानते हैं ये मेडिकेशंस के कुछ कॉन्ट्रा इंडिकेशंस कि कॉन्स्टिपेशन की दवाइयाँ कैसी कंडीशन में नहीं ली जाती। तो ऐसी कंडीशन की जहाँ के जहाँ पेशेंट के शरीर के अंदर ऑब्स्ट्रक्शन है, स्पेशली आपका ये इलियम का पोर्शन है या फिर स्टमक के बाद का जो पोर्शन हम कहते हैं डिओडिनम या फिर इलियम का पोर्शन, यहाँ पे आप देखो ये इलियम दिखाया गया है, ये वाले पोर्शन, वहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन है। ऑब्स्ट्रक्शन मतलब कि वहाँ पे किसी तरह का ब्लॉकेज है। तो ब्लॉकेज की जो कंडीशन जो है, ऐसी कंडीशन में आप वहाँ पे कॉन्स्टिपेशन की दवाई से उसको ट्रीट नहीं कर सकते, because constipation मतलब कि स्टूल पास ना होने का रीज़न है ये इलियम में ब्लॉकेज की किसी भी रीज़न से कि वहाँ पे समझो कि सूजन हो गई है, कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है या फिर किसी इंजरी के कारण वहाँ पे ब्लॉकेज हुआ है या फिर कोई चीज़ वहाँ पे इस तरह से फंस गई है जिसके कारण ऑब्स्ट्रक्शन हुआ है। तो सबसे पहले सर्जरी करके या फिर मेडिसिन से ये ब्लॉकेज ट्रीट करना पड़ता है, because constipation वो उस वक्त रीज़न नहीं हो सकता। तो ये खास आप ध्यान रखें, ब्लॉकेज है तो ये दवाइयाँ यूज़ ना करें। सेकंड, इंटेस्टाइन में किसी भी तरह पे ब्लॉकेज है, not only ileum ileum but कहीं पे भी समझे कि डिसेंडिंग कॉलन है या फिर असेंडिंग कॉलन है, जेजुनम का पोर्शन है या फिर किसी भी पोर्शन आपका ये गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक का जो लोअर पार्ट है कि स्टमक के बाद में किसी भी जगह पे ब्लॉकेज है, तो सबसे पहले आपका टारगेट ये रहेगा कि वो ब्लॉकेज को ट्रीट करें, ना कि कॉन्स्टिपेशन की दवाई यूज़ करें। तीसरा है एक्यूट एब्डोमिनल जो कंडीशंस होती है उसमें ये यूज़ ना करें, जैसे कि अपेंडिसाइटिस की कंडीशन है, आपको अपेंडिक्स के आसपास सूजन वगैरह है, या फिर और एक्यूट इन्फ्लामेटरी बाउल डिसीजेस है, जैसे कि आईबीडी का जो प्रॉब्लम का जो हम कहते हैं इन्फ्लामेटरी बाउल डिसीज़ या फिर क्रोन्स डिसीज़ की, जहाँ पे आपके इंटेस्टाइन्स के अंदर सूजन है, तो आपका टारगेट यह है कि पहले आईबीडी का इलाज करें और उसके बाद जो है इस टाइप के मेडिकेशन यूज़ करें कि अगर कॉन्स्टिपेशन है तो। छठा, आपको काफ़ी सीवियर एब्डोमिनल पेन हो रहा है तो सबसे पहले आपको डायग्नोसिस के तौर पे अल्ट्रासाउंड जो है वो सबसे पहले करा लेना चाहिए और अल्ट्रासाउंड कराने के बाद ही आप ये मेडिकेशन यूज़ करें, बिकॉज उससे रीज़न पता चलेगा कि आपको एब्डोमिनल पेन क्यों हो रही है। और सातवां, अगर किसी को नोजिया वॉमिटिंग बहुत ज़्यादा हो रही है तो उस वक्त आप ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। साइड इफ़ेक्ट्स हम जान लें तो ये दवाइयाँ क्या कुछ साइड इफ़ेक्ट्स कर सकती है। तो एब्डोमिनल क्रैम्पिंग, कि अगर आप हाई डोज में ले लेते हैं, एक्सेसिव खा लेते हैं तो आपके पेट में ये जो मेडिकेशंस दर्द करवा सकती है। सेकंड, हाई डोज में लेने से डायरिया या फिर दस्त हो सकते हैं और वो इलेक्ट्रोलाइट या फिर फ्लूइड इम्बैलेंस करवा सकता है कि अचानक से काफ़ी सारा फ्लूइड आपके शरीर में से लॉस हो जाए या फिर इलेक्ट्रोलाइट लॉस हो तो उसके कारण इम्बैलेंसिंग हो सकती है। जब एक्सेसिव डोज में उसको लिया जाता है तो डायरिया हो सकते हैं और नोजिया करवा सकती है, रेक्टल बर्निंग मतलब कि आपके रेक्टल एरिया में आपको जलन हो सकती है, और स्पिनिंग सेंसेशन जिसको हम चक्कर आना या फिर वर्टिगो कहते हैं, ये कुछ लोग फील करते हैं ये दवाइयाँ यूज़ करने पर। और कुछ लोगों को स्टमक या फिर एब्डोमिनल पेन होते हैं या फिर वॉमिटिंग हो जाती है इनके साइड इफ़ेक्ट्स के तौर पे। तो ऐसे ही सीखें मेडिसिन कोर्स में अलग अलग दवाइयों के बारे में, उनके dose, side effect, warning, contraindication. तो मेडिसिन कोर्स को एक्सेस करने के लिए अभी हमें व्हाट्सएप करें ये वाले नंबर पे कि जिससे आप रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करने के लिए। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी या फिर व्हाट्सएप करें हमें। साथ ही हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अभी सब्सक्राइब करें हमारा सेकंड चैनल और हमें सपोर्ट करें। Good luck and all the best.